दोस्तों, आज के समय में लगभग हर कोई कब्ज से पीड़ित है और हैरानी की बात यह है कि उन्हें पता भी नहीं है कि वे कब्ज के मरीज हैं। इसका मुख्य कारण ये है कि वे लोग ये नहीं जानते हैं कि कब्ज क्या है, कब्ज के क्या लक्षण हैं, जिस कारण उन्हें पता भी नहीं चलता है कि उन्हें कब्ज हो चुकी है। कब्ज से ही अन्य बीमारियां जन्म ले लेती हैं। इन बीमारियों से बचने के लिए समय रहते कब्ज का निवारण करना चाहिए, किंतु कब्ज का ज्ञान ना होने पर आप उसे ना तो पहचान पाते हैं और ना तो उसका निवारण कर पाते हैं। इसीलिए आज के इस वीडियो में हम आपको कब्ज के लक्षणों के बारे में और कब्ज का सही ज्ञान देंगे, जिससे आप कब्ज को पहली स्टेज में ही पकड़ लें और उससे होने वाली बाकी बीमारियों से भी मुक्ति पा लें। आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो अब बात करते हैं कब्ज की, कि सही मायनों में कब्ज क्या है और इसके क्या लक्षण हैं। दोस्तों, अगर आपका पेट पूरा साफ ना होता हो, मल बहुत सख्त और सूखा आता हो, एक ही दिन में कई बार बाथरूम में जाना पड़ता हो, दो दो दिनों के बाद आपका पेट साफ होता हो, पेट साफ करते हुए काफ़ी जोर लगाना पड़ता हो, पेट साफ करते हुए काफ़ी ज़्यादा समय लगता हो, पेट साफ करने के लिए किसी भी तरह की दवाई, चूरन या काढ़े का सहारा लेना पड़ता हो, साथ ही गैस, पाइल्स, एसिडिटी, हाइपर एसिडिटी, जोड़ों का दर्द, सिर दर्द, अपच, भूख ना लगना, वजन गिरना, लीवर डिसीज, खाना देर से पचना आदि, ऐसा कुछ भी होने पर आपको कब्ज हो चुकी है, ये कब्ज के लक्षण हैं। साथ ही कुछ और भी लक्षण हो सकते हैं, जैसे नींद ना आना, पलकें भारी और आंखें सूजी हुई होना, अर्थात अनिद्रा रोग का कोई भी लक्षण दिखाई देना, आंखों के नीचे काले घेरे होना, जो इस बात का संदेश देते हैं कि लीवर थोड़ा कमज़ोर है और ठीक से काम नहीं कर पा रहा है, चेहरे पर मुंहासे यानी पिंपल का होना और हल्का सा पीलापन भी होना, उम्र के हिसाब से चेहरे पर जो निखार और ताजगी होनी चाहिए वो ना होना, शरीर ज़रूरत से ज़्यादा दुबला पतला होना, खाया पिया शरीर को ना लगना आदि।
दोस्तों, आयुर्वेद का कहना है कि ये सारे लक्षण कब्ज के हैं और कब्ज होने से ही उत्पन्न होते हैं या बहुत लंबे समय तक कब्ज बनी रहे तो होते हैं। इससे ये भी पता चल जाता है कि कब्ज कितनी पुरानी है। अगर आपको भी ये समस्याएं हैं या इनमें से कुछ समस्याएं हैं तो आप भी कब्ज से पीड़ित हैं। कब्ज से पीड़ित व्यक्ति को धीरे-धीरे ये सारी समस्याएं हो जाती हैं। यदि आप भी कब्ज से पीड़ित हैं तो इससे बचाव और कब्ज को जड़ से ख़त्म करने के लिए हमने एक सीरीज़ बनाई है। आप उस सीरीज़ को देखिए जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे ज़रूर देखें। तो दोस्तों, कब्ज के विषय में कई लोग अपना अपना मत दे चुके हैं। किसी का मत गलत है और जिसका मत सही है वो भी आधा अधूरा है, किंतु हम जो मत यानी ज्ञान आपको अभी तक दे चुके हैं और आने वाले Videos में जो ज्ञान देंगे वो केवल हमारा ज्ञान नहीं है, बल्कि वो तो सैकड़ों ऋषि मुनियों और वैद्यों का ज्ञान है जो आज इस दुनिया में है भी नहीं, किंतु उनका ज्ञान आज भी है जो हमारे पास बहुत मशक्क़त के बाद पहुंचा है। कृपया इस ज्ञान को जरूर ग्रहण करें। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।